सो गईज आज मैं चैनल के ओपर 10400F का PC Build वीडियो पोश्ट करने वाला था बट फिर मैंने सोचा कि भाई जो हमारा 3050 है और 3050 Ti है अब ये वाले जो GPUs है ना गईज Leaks and Rumors के अकॉर्डिंग तो काफी तगडे ग्राफी कार्ट्स लग रहे है और आप लोगों में से काफी सारे जन कह भी रहते कि भाई इन दोनो GPUs के ओपर एक dedicated वीडियो बनाओ तो मैंने सोचा क्यों ना यार इसके ओपर एक मस्त ऐसे dedicated वीडियो बना देते हैं और आज के इस वाले वीडियो में हम 3050 and 3050 Ti के बारे में ही बात करने वाले हैं तो अगर आपको भी पसंद दे इस तरह के PC-related वीडियो तो फटा-फट दे आर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ये सब्सक्राइब बटन दबाके एंड उसके बगल में जो bell notification आइकन होगा वो घंटा उसको all पर रखके जाना उससे होगा ये कि future वे अपने चैनल के ओपर कोई भी ऐसे PC-related वाली वीडियो डालूँगा तो आप लोगों कोई उसकी इस्टर notification मिल जाएगी अब सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारे budget वाले card के बारे में जो कि है हमारा RTX 3050 तो गई ये जो हमारा 3050 है ना ये Nvidia के latest MPR architecture पर बना हुआ है और साथी साथ मैं specs की बात करूँ तो ये वाला जो GP हुए ये आपको GDDR6 वाली 4GB की VRAM ओफर करवाएगा और इसमें आपको 128-bit का memory bandwidth देखने मिल जाएगा अब सबसे interesting चीज ये वाले card में मुझे ये लगी कि भाई इस वाले card में आपको 2304 CUDA Cores देखने मिल जाते है और आप लोगों को एक चीज बता दू इस से कम CUDA Cores आप लोगों को देखने मिलता है 2060 Super में और वो वाला जो graphic card वो almost आपको 35,000 रुपीज में मिलता है बट गैस leaks के according जो हमारा 3050 होने वाला है ये 200 डॉलर के आसपास आएगा अगर आप उसको direct Indian रुपीज में convert करते हो तो भाई 13,500-14,000 रुपे ही होते है जैसा कि आप लोगों को पता है भाई GST VST add करने के बाद इंडिया में जो cards की prizes से वो जादा हो जाती है तो मेरे हिसाब से गाईज ये जो हमारा 3050 है ये आराम से आपको 17-18,000 रुपे के आसपास इंडिया में देखने मिल सकता है ये जो हमारा 3050 है ये only 90 वोट के TDP के साथ ही आता है अब जो 3rd और सबसे most interesting चीज मुझे लगी ये वाले card के अंदर वो ये है कि यहाँ पे आपको 18RT course देखने मिल जाते हैं साथी साथ में इस वाले card पे भाई आपको ray tracing का support भी देखने मिलेगा हाला कि आप एकदम 1080p ultra settings पे भाई ray tracing का मजा नहीं ले सकते हो सारी settings को ultra पे रखे बट at least guys यहाँ पे आप DLSS को on करके settings को थोड़ा बहुत low करके settings में थोड़ा बहुत tweak करके आप at least भाई ray tracing का मजा तो उठा सकते हो क्योंकि यार आज से डाइम पे एक budget gamer के लिए 30-35,000 रुपे invest करना एक 2060 या फिर 2060 super ले पाना मतलब काफी बड़ी चीज है यार काफी ज्यादा बड़ा amount भी है तो आपको at least budget में रहकर ray tracing का मजा मिल पाएगा हमारे 30-50 के साथ जो की काफी interesting चीज लगी मुझे हाला कि यहाँ पे जो RT course है वो थोड़ा सा कम है बट at least यार ray tracing का मजा तो उठा पाओगे आपने वो कहवत तो सुनी होगी यार कुछ नहीं थे कुछ तो सही वाली अब लाश्ट में बात यहाँ पे आके अटक जाती है कि भाई यह वाले जो GPUs हमको कब देखने मिलेंगे या फिर आप 1650 super लेने वाले थे 1660 super लेने वाले थे या फिर 1660 ti 2060 2060 super अगर आप ऐसे कोई भी कार्ट लेने वाले थे तो मैं आपको यह सजेट करूँगा कि भाई रुख जाओ यार at least एक महीने का वेट कर लो एक महीने के अंदर आपको यह दोनों ही कार्ट यहाँ पर देखने मिल जाए 1350 and 1350 ti की बात कर रहा हूँ and leaks and rumors की according तो 3050 जो होने वाला है न बहुत ही आराम से काफी जादा margin में 1650 super को बीट कर देगा क्योंकि अगर आप 1650 super के क्यूडा कोर्स को देखो न तो 1650 super में आपको only 1280 कूडा कोर्स देखने मिलते हैं and यहाँ पे आपको 2300 and 4 क्यूडा कोर्स देखने मिल जाते हैं जो कि यार सीधा सीधा डबल ए 1650 के क्यूडा कोर्स है तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा अगर आप 40-50 हजार तक कोई PC बनाने वाले थे तो भाई एक महीना एटलिस्ट वेट कर लेना एक महीना रुख जाओ आप लोगों को तो पता यह भाई सबर का फल मीठा होता है क्या पता यार आपको कुछ ज्यादा ही मीठा मिल जा है अब जो हमारा दूसरा कार्ड है 1350 Ti उसके बारे बात कर लेते हैं अब देखो यह जो 1350 Ti वाला GP हो न यह थोड़ा सा भाई है कि NVIDIA का जो 1350 Ti वो 6GB के साथ है बड़ जो 12GB वाला variant है वहाँ पर चीज़े थोड़ा सा अटपटी हो जाती है वो इसलिए बिकॉस NVIDIA ने अल्रेडी 3060 Ti लांच कर दिया है जो कि भाई 8GB के साथ आता है एंड अब यार 3050 Ti में 12GB वो कैसे देगा या फिर क्योंकि जो हमारा 3050 Ti है वो 3060 Ti से चीपर कार्ड होगा एंड चीपर कार्ड में वो भाई 12GB की वीरेम क्यों देगा आप मुझे बताओ तो यहां पर कोई लॉजिक और सेंसी नहीं बनता है कि भाई NVIDIA 3050 Ti में 12GB का कोई एक वेरियेंट लेके आएगा एंड इसी वाज़ा तो जो यह वाला कार्ड है न यह थोड़ा सा कॉंट्रोवर्सी क्रियेट कर रहा है बट अगर आप मेरी मालो तो यहां पर आपको ओनली 6GB का ही वेरियेंट देखने मिलेगा अब लोग यह भी कह रहे है कि भाई AMD के अभी जो नए कार्ड्स आने वाले हो वो 12GB की वीरेम के साथ आने वाले है तो हो सकते है भाई NVIDIA को NEC to NEC competition देने के लिए 12GB वाला वेरियेंट भी ला दे बट मुझे नहीं लगता कि 12GB का कोई वेरियेंट आएगा तो यार यह जो 12GB वाला रूमर है यह मुझे टोटल अफवा ही लगता है अब यहां पर 1350 TI के specs की बात करूँ तो इस वाले कार्ड में आपको 6GB की GDDR6 वाली interesting card लग रहा है in fact यह वाला जो card हो सकता है यार 2021 में Nvidia की तरफ से one of the best value for money graphic card बन जा है क्योंकि यह काफी तगड़े specs यार काफी कम price पे लेके आने वाला है तो दोलों ही cards के बारे मैंने आप लोगों को बता दिया है and detail में अगर आप इनके बारे में और जानना चाहते हो तो PC वीडियो के description में में इनके articles की link डाल दूँगा उस वाले page पे जाके आप और भी इनके बारे में जान सकते हो बाकी मैं आप लोगों से जानना चाहूंगा कि यार आप लोगों को यह दो लो graphic cards कैसे लग रहे है and अगर आप लोगों को अभी के time पे PC build करना है तो क्या आप रुकना पसंद करोगे या फिर आप लोग भाई एक 1650 super या फिर 1660 super लेकर अपना PC build कर लोगे तो आप लोगों की क्या रहा है नीचे comment section में comment करके मुझे जरूर बताना बाकी इतना ही था आज की video के लिए and हा guys 10400F वाली build भी जल्दी आएगी channel पे तो उसके लिए अगर उसके तो चाहर writes जर जर आएगी एक 1670